हेलो दोस्तों, नमस्ते। आज हम देखेंगे स्क्रॉप क्विनोलिन सिंथेसिस। तो इसमें क्या होता है, aniline, glycerol, H two S O four, nitrobenzene, ये सब एक साथ ट्रीट होते हैं, रिएक्ट होते हैं और हमें क्या मिलता है, क्विनोलिन मिलता है। तो स्टेप, स्टेप वन देखते हैं इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की। हमारा ग्लिसरॉल ट्रीट होता है in presence of H two S O four. उसके बाद में जैसे ही ट्रीट होगा तो टू एच टू ओ बाहर निकलेगा और हमें मिलेगा एक्रोलिन। तो चलिए देखते हैं क्या होता है। देखिए एक ग्लिसरॉल का स्ट्रक्चर है। ग्लिसरॉल का स्ट्रक्चर कैसे याद रखोगे, तीन कार्बन है, वन टू थ्री, और यहाँ पर राइट साइड में तीनों में क्या लगा हुआ है, O H O H, hydroxy group लगे हुए हैं, और बाकी के आप एच लगा देना कार्बन को वैलेंसी सेटिस्फाई करने के लिए। ये हुआ ग्लिसरॉल। अभी देखो होता क्या है, देखिए A O H, A O H, यानी कि ओ एच के कितने मॉलिक्यूल बाहर आ जाते हैं, टू मॉलिक्यूल बाहर आ जाते हैं, और एक इलेक्ट्रॉन एक इलेक्ट्रॉन ये लेकर बाहर आ जाते हैं और एक इलेक्ट्रॉन एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर छोड़ते हैं। तो आने वाले स्ट्रक्चर में ये जो दो इलेक्ट्रॉन है ये क्या बनाएंगे, यहाँ पर बॉन्ड बनाएंगे। तो चलिए आने वाले स्ट्रक्चर में यहाँ पर क्या आएगा, हाँ डबल बॉन्ड आएगा, ओके। और ये एच और एच ये हम यहाँ पर लिख देते हैं। अभी यहाँ से ओ एच ओ एच चला गया। अभी यहाँ से क्या होगा, देखिए इस ओ एच इनके अंदर भी क्या है, ऐसा बॉन्ड है ना, तो ए एच क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन लेकर यहाँ से चला जाएगा। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ए, ए एच क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन लेकर यहाँ चला आ जाएगा, और ओ के पास जो बाकी जो एक इलेक्ट्रॉन बचा था वो ओ के इधर ऐसे आ जाएगा, और यहाँ का भी जो एक एच है वो अपना एक इलेक्ट्रॉन लेकर यहाँ पर आ जाएगा और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर ही छोड़ेगा। तो देखिए ये फिर से यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पर क्या बनेगा, कार्बन और ऑक्सीजन में आने वाले स्ट्रक्चर में यहाँ पर डबल बॉन्ड बनेगा, क्योंकि इस ऑक्सीजन के पास एक इलेक्ट्रॉन है और इस कार्बन के पास क्या है, एक इलेक्ट्रॉन है। तो क्या बनाएंगे, आने वाले स्ट्रक्चर में यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ बनाएंगे। और देखिए ए एच चला जाएगा, ए एच भी चला जाएगा, तो यहाँ पर सिर्फ ओ बचेगा और ऊपर जो एक हाइड्रोजन बचा था वो हमने एज it is लिखा और ये बॉन्ड। तो ये ए स्ट्रक्चर है एक्रोलिन का। तो ग्लिसरॉल जैसे ही हम ट्रीट करेंगे in presence of H two S O four के प्रेजेंस में, तो दो वाटर के मॉलिक्यूल यहाँ पर बाहर हो जाएंगे, यानी कि डिहाइड्रेशन होगा और हमें क्या मिलेगा, एक्रोलिन मिलेगा। हमें क्या मिलेगा, एक्रोलिन मिलेगा। स्टेप टू देखते हैं दोस्तों। अभी हमारा एनिलिन एक्शन में आ जाएगा। एनिलिन की रिएक्शन हम एक्रोलिन के प्रेजेंस में करेंगे, एक्रोलिन के साथ करेंगे। तो देखिए एनिलिन का स्ट्रक्चर कैसे होता है, एक रिंग होती है बेंजीन की और वहाँ पर एन एच टू ग्रुप जुड़ा हुआ, हुआ होता है, इसे हम कहते हैं एनिलिन, जिसके नाइट्रोजन के पास क्या है, यहाँ पर लोन पेयर है।
अभी देखो एनिलिन की रिएक्शन हम एक्रोलिन के साथ करते हैं। ये क्या है हमारा, एक्रोलिन है। एक्रोलिन अभी देखिए क्या होता है, इस कार्बन, इस कार्बन और ऑक्सीजन में ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है, ऑक्सीजन। तो ये ऑक्सीजन क्या करता है, यहाँ पर जो बॉन्ड है यानी कि दो इलेक्ट्रॉन है ये अपनी तरफ खींचता है, क्योंकि ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। अगर जैसे ही यहाँ पर से ये बॉन्ड चला जाएगा तो ए वाले कार्बन की वैलेंसी अनसेटिस्फाई होगी। क्यों? क्योंकि एक कार्बन चार बॉन्ड बनाता है, लेकिन यहाँ पर कितने बॉन्ड बनेंगे, सिर्फ वन टू थ्री, एक तो चला जाएगा। तो इसकी वैलेंसी सेटिस्फाई करने के लिए ए कार्बन क्या करेगा, ये जो यहाँ पर जो बॉन्ड था वो यहाँ पर डिस्प्लेस करेगा, ये यहाँ पर डिस्प्लेस करेगा। ओके, तो आने वाले स्ट्रक्चर में देखिए यहाँ पर डबल बॉन्ड हुआ, पहले सिंगल था, अब कौन सा है, डबल बॉन्ड। और ऑक्सीजन और कार्बन के बीच में क्या था, डबल बॉन्ड था, लेकिन ऑक्सीजन ने अपने पास ले लिया, तो इसके ऊपर क्या आ जाएगा, एक लोन पेयर आ जाएगा और नेगेटिव चार्ज भी, क्योंकि एक्सेप्ट करता है उसके ऊपर कौन सा आता है, नेगेटिव चार्ज आता है। तो ये स्ट्रक्चर इतना हो गया दोस्तों। ये जो डबल बॉन्ड था वो यहाँ पर डिस्प्लेस हुआ, यहाँ पर डबल बॉन्ड था वो ऑक्सीजन ने लोन पेयर अपने तरफ खींच लिए। तो इतना क्लियर हो गया दोस्तों, I hope. देखिए उसके बाद में एक carbon as it is C S two C S two. हाँ देखिए जैसे ही ए बॉन्ड यहाँ से चला जाएगा तो ए वाले कार्बन की वैलेंसी अनसेटिस्फाई होगी। अगर ए वाले कार्बन की वैलेंसी अनसेटिस्फाई होगी तो इसको मदद कौन करेगा, ए एनिलिन का जो नाइट्रोजन है उसके पास क्या है, लोन पेयर है। ए इसको क्या करेगा, डोनेट करेगा और इसके साथ क्या बनाएगा, एक बॉन्ड बनाएगा। देखिए ए जो बॉन्ड बनाया है नाइट्रोजन ने क्या किया, लोन पेयर डोनेट किए हैं दो और यहाँ पर एक बॉन्ड बनाया है। तो नाइट्रोजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि जो डोनर होता है उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आता है, जो एक्सेप्टर होता है उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आता, आ जाता है। और ये एच टू, हमने एक एच यहाँ पर लिखा, एक एच यहाँ पर लिखा और ये बॉन्ड एज it is हुआ और ये बेंजीन की रिंग एज it is निकाली। तो I hope ये स्ट्रक्चर कैसा आया ये आपको डिटेल वाइज समझ में आया होगा। अभी देखो दोस्तों, नाइट्रोजन के ऊपर कभी भी पॉजिटिव चार्ज देखा है क्या? नहीं ना। तो नाइट्रोजन क्या करेगा, ये जो हाइड्रोजन है इसको बाहर निकालेगा और दो यहाँ पर क्या है इलेक्ट्रॉन है अपनी तरफ खींच लेगा। तो आने वाले स्ट्रक्चर में नाइट्रोजन के यहाँ पर दो हमें क्या मिले, एक लोन पेयर देखने को मिलेगा, यानी कि दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर मिलेंगे देखने को। ए एच, एक एच, एक एच तो चला जाएगा। देखिए इस ऑक्सीजन के पास क्या है, ऑलरेडी एक इलेक्ट्रॉन पेयर है, तो ये इसको क्या करेगा, डोनेट करेगा और हाइड्रोजन को यहाँ पर रहने के लिए जगह देगा। तो ओ के पास में क्या आ जाएगा, एच यहाँ पर आ जाएगा। बाकी का स्ट्रक्चर एज it is होगा। देखिए single bond single bond C, यहाँ पर डबल बॉन्ड था, डबल बॉन्ड था, एच एच, ये पूरा सेम आएगा। अभी क्या होगा, कीटो इनॉल टोटोमेरिज्म होगा। क्या होगा, कीटो इनॉल टोटोमेरिज्म। इसमें क्या होता है दोस्तों, देखिए कीटो इनॉल टोटोमेरिज्म में क्या होता है, ए, ए जो एच होता है, एच क्या कर जाता है, ए एच यहाँ पर से निकलकर इस वाले कार्बन के पास अटैच हो जाएगा, जॉइंट हो जाएगा। तो यहाँ पर पहले एक ही हाइड्रोजन था, तो आने वाले स्ट्रक्चर में यहाँ पर दो हाइड्रोजन हमें देखने को मिलेंगे। ओके, और जैसे ही ये हाइड्रोजन यहाँ से चला जाएगा तो ये पहले क्या था, यहाँ पर इसे फर्स्ट कार्बन लिखते हैं, इसको सेकेंड लिखते हैं हम। फर्स्ट और सेकेंड के बीच में डबल बॉन्ड था, टॉटोमेरिज्म की वजह से वो क्या डिस्प्लेस हो जाएगा डबल बॉन्ड, और यहाँ पर कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड आ जाएगा। यहाँ पर आ जा, आ गया दोस्तों, यहाँ पर डबल बॉन्ड जैसे ही आएगा और जो यहाँ पर जो एक एच था वो सेकेंड कार्बन पर आकर अटैच हो जाएगा, तो सेकेंड कार्बन पर दो हाइड्रोजन आ जाएंगे। हमने कुछ नहीं किया, ए बॉन्ड यहाँ पर डिस्प्लेस किया, यहाँ का हाइड्रोजन सेकेंड कार्बन के यहाँ पर क्या किया, ऐड किया। तो यहाँ पर सी एच टू, बाकी का स्ट्रक्चर सेम आएगा, C H two C H two, ये C H two C H two N जिसके ऊपर लोन पेयर है, ये भी आ, आ गए दोस्तों। ये हो गया कीटोइनॉल टॉटोमेरिज्म, यहाँ पर कीटोन ग्रुप का फॉर्मेशन हो गया। अभी क्या होगा, इंट्रामोलिकुलर, इंट्रामोलिकुलर एडिशन। देखिए इस कार्बन और इस ऑक्सीजन को ध्यान से देखिएगा। देखिए ये डबल बॉन्ड है, ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है, ऑक्सीजन है। तो ऑक्सीजन क्या करेगा, दो जो इस, इस बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन है अपनी तरफ खींच लेगा। अगर ये यहाँ से बॉन्ड डिस्प्लेस हो जाएगा तो कार्बन की वैलेंसी अनसेटिस्फाई होगी। क्यों? क्योंकि एक कार्बन चार बॉन्ड बनाता है, यहाँ पर कितने हैं, वन टू थ्री, यहाँ पर चौथा था वो भी क्या ऑक्सीजन ने ले लिया, तो इसको सेटिस्फाई कौन करेगा। तो देखिए इंट्रामोलिकुलर एडिशन होता है। इंट्रामोलिकुलर एडिशन में क्या होता है, जो यहाँ पर बेंजीन के रिंग में जो डबल बॉन्ड था वो यहाँ पर से डिस्प्लेस होकर इस कार्बन और इस कार्बन के बीच में क्या हो जाता है, अटैच हो जाता है। देखिए कुछ इस तरह से, ये क्या है, कार्बन है हमारा, ये ऑक्सीजन है, और इसने क्या किया है, इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींच लिए हैं। ये हमने नेगेटिव चार्ज के साथ लोन पेयर यहाँ पर दिखा दिए। अभी क्या करेगा, जो यहाँ का जो बॉन्ड था वो यहाँ पर डिस्प्लेस होगा और ये बॉन्ड बना। देखिए जो यहाँ पर जो बॉन्ड था वो यहाँ पर क्या बना, डिस्प्लेस हुआ <coughs> सॉरी, ये यहाँ पर क्या बना, डिस्प्लेस हो गया। और देखिए और क्या होगा, अगर ये बॉन्ड यहाँ से चला जाएगा तो देखिए क्या करेगा, ये नाइट्रोजन क्या करेगा, जो लोन पेयर था वो यहाँ पर डिस्प्लेस करेगा। तो नाइट्रोजन ने यहाँ पर क्या किया, लोन पेयर यहाँ पर बॉन्ड बनाया है, लोन पेयर डिस्प्लेस कर कर यहाँ पर बॉन्ड बनाया है। और ये, ये बेंजीन की रिंग और ये देखिए कुछ ऐसे स्ट्रक्चर हमारा मिलेगा। ये हुआ इंट्रामोलिकुलर एडिशन, यानी कि जो यहाँ का बॉन्ड यहाँ पर डिस्प्लेस होगा और इस वाले कार्बन और इस वाले कार्बन के बीच में क्या होगा, अटैच होगा। ये हमने अटैच किया, ओके। तो जैसे ही ये अटैच होगा तो यहाँ से बॉन्ड चला जाएगा, तो नाइट्रोजन अपने दो लोन पेयर यहाँ पर डोनेट करेगा, एक लोन पेयर यहाँ पर डोनेट करेगा और यहाँ पर एक बॉन्ड बनाएगा। ये इतना आप समझ गए होंगे दोस्तों। अभी देखते हैं आगे क्या होता है। देखिए आगे क्या होता है, चलिए अब हम आगे क्या होता है देखते हैं। इतना हो गया दोस्तों। अभी क्या होगा, ये स्ट्रक्चर बन गया दोस्तों। अभी क्या होगा, देखिए नाइट्रोजन के ऊपर कभी भी पॉजिटिव चार्ज नहीं आता। नाइट्रोजन के ऊपर क्यों पॉजिटिव चार्ज आएगा, क्योंकि इसने क्या किया है, लोन पेयर यहाँ से क्या किया है, डोनेट किया है, तो नाइट्रोजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा। लेकिन नाइट्रोजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज नहीं आता, तो नाइट्रोजन क्या करेगा, जो यहाँ पर जो बॉन्ड बनाया था वो फिर से दो इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींच लेगा। तो आने वाले स्ट्रक्चर में यहाँ पर नाइट्रोजन पर हमें एक लोन पेयर फिर से देखने को मिलेगा और पॉजिटिव चार्ज यहाँ पर नहीं होगा, क्योंकि पहले ही पॉजिटिव था, अभी इसने एक्सेप्ट किया तो नेगेटिव आएगा, पॉजिटिव नेगेटिव न्यूट्रल बन जाएगा। तो क्या यहाँ का जो बेंजीन की रिंग है इसमें एरोमेटिसिटी क्या होगी, मेंटेन नहीं होगी। तो क्या होगा, यहाँ पर देखिए, ये इसे ध्यान से देखिए, एक कार्बन है यहाँ पर वन टू थ्री, यानी कि एक हाइड्रोजन यहाँ पर होता है, तो हमने यहाँ पर लिख दिया एक हाइड्रोजन, सभी जगह ऐसे हाइड्रोजन हाइड्रोजन होते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, एक हाइड्रोजन होता है, तो ये हाइड्रोजन क्या करता है, बाहर निकलता है और यहाँ पर जो एक बॉन्ड था वो यहाँ पर डिस्प्ले डिस्प्लेस करता है। तो आने वाले स्ट्रक्चर में हमें यहाँ पर बॉन्ड देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पर क्या था, हाइड्रोजन था, वो अपना बॉन्ड यहाँ पर डिस्प्लेस करेगा और बाहर निकल जाएगा और यहाँ पर अटैच होगा, डबल बॉन्ड देखने को हमें मिलेगा। और जो देखिए ए एच जो बाहर निकला है एच प्लस के तौर पर, इसको रहने के लिए जगह कौन देगा, जिसके पास क्या है, एक लोन पेयर है, ऑक्सीजन रहने के लिए बुलाएगा। तो आने वाले स्ट्रक्चर में ओ के बाजू में हमें हाइड्रोजन भी देखने को मिलेगा। तो इतना स्ट्रक्चर एज it is हुआ दोस्तों। अभी क्या होगा, डिहाइड्रेशन यानी कि वाटर का रिमूवल होगा। देखिए एच टू ओ यहाँ से निकलेगा तो ये स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पर ए ओ एच एक इलेक्ट्रॉन लेकर चला जाएगा, एक ए हाइड्रोजन ए इलेक्ट्रॉन लेकर चला जाएगा। तो यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन बाकी है, यहाँ पर भी एक इलेक्ट्रॉन बाकी है, तो आने वाले स्ट्रक्चर में हमें यहाँ पर डबल बॉन्ड देखने को मिलेगा। देखिए ए डबल बॉन्ड हमने लिख लिया, ए सी ए ओ एच तो चला गया, एच भी चला गया, सिर्फ यहाँ पर एक ही हाइड्रोजन बचेगा ए वाला। उसके बाद में C H two C H two N H और बेंजीन की रिंग, ये बन गया दोस्तों। अभी हमें क्या करना है, इसकी रिएक्शन नाइट्रोबेंजीन के प्रेजेंस में करनी है। और नाइट्रोबेंजीन क्या होता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम क्या होता है, हाइड्रोजन का रिमूवल करना, हाइड्रोजन को बाहर निकालना। तो देखिए यहाँ पर से एक हाइड्रोजन बाहर निकलता है, यहाँ से एक हाइड्रोजन बाहर निकलता है, तो एच टू ओ एच टू यहाँ से क्या हाइड्रोजन गैस क्या होगा, इवॉल्व होगा, बाहर निकलेगा। ए हाइड्रोजन एक, ए जो एच है एक इलेक्ट्रॉन लेकर चला जाएगा, ए एच है एक इलेक्ट्रॉन लेकर चला जाएगा। तो इस वाले कार्बन के पास एक इलेक्ट्रॉन और इस वाले नाइट्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन बचेंगे, तो ये यहाँ पर डबल बॉन्ड बनाएंगे और आने वाला स्ट्रक्चर सेम ही होगा। देखिए C double bond C double यहाँ पर हो गया दोस्तों। अब ये bond as it is C H, एक एच तो चला गया, तो एक ही एच यहाँ पर बचेगा। नाइट्रोजन के पास जो एक एच था वो भी चला जाएगा, तो यहाँ पर कुछ नहीं होगा। और उसके बाद में बेंजीन की रिंग, तो ये हो गया Quinolone. तो I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। देखिए एनिलीन ग्लिसरॉल H two S O four nitrobenzene, इन सब की हम रिएक्शन करते हैं तो हमें क्विनोलिन मिलता है। I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। वीडियो अंत तक देखने के लिए दोस्तों दिल से शुक्रिया, धन्यवाद।